हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूर चैनल एट्स नर्चर आर माइंड्स आपने सुना होगा कि अनियन जो है वो आपके बालों के लिए अनियन का जूस बहुत अच्छा होता है और यह रिसर्च में भी पाया गया है कि अगर लगाता दो हफ्ते तक इसको यूज किया जाए तो बाल इतनी तेज होती है कि इसको लगा के रखना थुड़ा मुश्किल होता है तो उसी के लिए आज एक बहुत ही इजी तरीका में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिससे आप इसे हफते में दो बार बहुत आराम से यूज कर सकते हैं और वो है घर का बना हुआ अनियन शैं और चार से पांच लेस्ट की कली चाहिए ये भी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर सकेल्प के उपर कोई infection हो तो भी बालों की growth रुप जाती है बाल जढ़ना शुरू हो जाते है तो बालों की दौज़ीज करना है तो यह दोनों चीजें जो हैं उसके लिए बहुत अच्छी होती है हमें इसका पेस्ट बनाना है ग्राइंडर में डालके इसको पीस लेंगे और उसके बाद हमें इसका जूस चाहिए यह जूस डारेक्ट लगाने से जैसा कि पहले मैंने बताया स्मेल आती है तो इसलि करता है और जब ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूब होगा तो बालों की ग्रोथ अपने आप अच्छी होगी कईयों के बाल गिरने शुरू होते हैं और सिर में पैचेस दिखते हैं उसके लिए तो यह बहुत ही इफादेमंद है अगर आपके भी ऐसे ही कुछ पैचेस बने उसका जूस हमने एक्स्टैक्ट कर लिया ध्यान रहे कि पेस्ट बनाते टाइम आप उसमें पानी बिल्कुल भी एड नहीं करेंगे यह मैं जो पेस्ट बना रही हूँ इसका में तीन टेबल स्कून जूस में लूँगी और चार यूस के लिए यह शैंपू बनेगा तो इसलिए आपने इसमें बेबी शैंपू मिलाएं कोई भी हाई जिसमें कैमिकल जादा होते हैं वो शैंपू नहीं मिलाएं बेबी शैंपू में सबसे कम कैमिकल होते हैं सब प्रप्रम शंब आपको उतने ही शंपू मिलाना दो आफ यह चार भार का अपना शंपू बनाकर रख लेंगे। अब में आपने शंपू भी मिला दिया और आपका शंपू कर तयार हो गया। अगर इसके results आपको और ज्यादा मिलें, और अच्छे मिलें, ऐसा करना है तो आप इसको बना के एक हफते के लिए कहीं भी dark place में रख दें, इसको धूप में नहीं रखना, कहीं खुली जगह में नहीं रखना, dark place में रख दें, जहां direct sunlight नहीं पड़ें तो इसकी properties और ज्यादा मैंने बताई यह 4 बार के लिए बन गया है, तो आप अगर हफते में 2 बार से दोते हैं, तो कितना हो गया यह आपका, 15 दिन के लिए बन गया है, आप 15-15 दिन के batches में इसको बना के रख सकते हैं, ज्यादा नहीं बनाएं क्योंकि अनियन juice जो है, वो smell करेगा, अगर आपने ज्यादा भी बनाना है, तो फिर आपको इसे फ्रिज में रखना पड़ेगा, बस आपका शंपू बन के तयार हो गया, कुछ रोगों को लगता है कि ज्ञाग नहीं आते तो आप बेबी शंपू जब मिलाएंगे, इसमें ज्ञाग भी काफी आएंगे, इसकी medicinal properties भी काफी है जो बालों की growth और regrowth दोनों के लिए बहुत फाइदे मन्द है, बालों में होने वाली maximum समस्या हैं जो हैं जड़ना, गिरना, तूटना वो सब इससे खतम हो जाएंगी, बाल regrowth होंगे, आप इसके फाइदे उठाएं, वीडियो को like and share जोरू करें, comment देके बताएं आपको कै कैसा लगा और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो भी करें, thank you, thanks for watching.